जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा। मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? आपकी गुरु माँ भी बिल्कुल बहुत अच्छी हैं। आप कमेंट में पूछते हो गुरु माँ आप कैसे हैं, मैं बहुत अच्छी हूँ और आपको आपका राशिफल बताती रहती हूँ तो और अच्छी हो जाती हूँ, क्योंकि मुझे इस बात पे बहुत खुशी होती है कि मैं अपने जीते जी कुछ लोगों के काम आ पा रही हूँ। तो आज का जो राशिफल है तेरह मई से उन्नीस मई तक का होगा। सभी चीजों पे प्रकाश डालेंगे कि क्या होने वाला है, इसलिए देरी नहीं करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। ये जो राशिफल है ये आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, यानी कि आपकी जन्म कुंडली अनुसार जो सटीक राशि है, चंद्रमा जिस राशि में बैठे वो आपकी राशि है, उसके अनुसार देखिए। अगर आपको राशिफल सूट नहीं कर रहा है तो हो सकता है आप अपनी गलत राशि देख रहे हो। राशि नहीं पता है तो नाम राशि से भी देख सकते हैं, उससे भी जरूर मैच करेगा। कुछ लेडीज कह रहे हैं कि गुरु माँ आप केवल पुरुषों के लिए बताते हैं, स्त्रियों के लिए भी राशिफल बताएं, तो ये सभी के लिए लागू है, बच्चों के लिए भी, बूढ़ों के लिए भी और पुरुष के लिए भी, स्त्री के लिए, सबके लिए राशिफल समान रूप से लागू होता है। चाहे आप वर्किंग हैं चाहे आप नॉन वर्किंग हैं, सबके लिए है। तो ऐसा नहीं है मैं किसी को छोड़ करके बोल रही हूँ। हाँ, मैसेजेस कई बार बहुत स्पेसिफिक हो सकते हैं क्योंकि इस पे मेरा कंट्रोल नहीं है। मेरे इंट्यूशन में, मुझे आभास में जो भी दिखाई देता है या जो भी पता चलता है वो मैं आपको बताती हूँ। तो कई बार ऐसी चीजें हैं कि कुछ लोगों के लिए कोई स्पेसिफिक मैसेज मिल रहा होता है, क्योंकि आप इस वीडियो से जुड़े हैं तो आपके लिए मैसेज जरूर होगा कोई ना कोई। तो कई बार ऐसे स्पेसिफिक मैसेज हो सकते हैं किसी व्यक्ति विशेष के लिए या कुछ व्यक्तियों के लिए हो, लेकिन मोस्टली ये जो राशिफल है आपसे जरूर ही मेल खाएगा। बाकी अगर कोई समस्या है तो उसके लिए हमारे सिद्ध दरबार में आ सकते हैं। हर गुरुवार लगता है, बिल्कुल निशुल्क लगता है, कोई फीस नहीं है, टोकन की भी कोई फीस नहीं लगती, मंत्र सिद्धि करने की भी कोई फीस नहीं लगती, कुंडली ही नहीं देखेंगे, आपको उसका उपाय भी करके देंगे और कोई भी छुपी हुई फीस नहीं है, उसकी टेंशन मत लेना। क्योंकि अगर सब कुछ अपने जीवन में त्यागने के बाद मुझे ऐसे ही कुछ छुपा के करना हो तो उसका तो कोई लाभ नहीं है। मेष राशि वालों, चलिए जानते हैं ये हफ्ता आपके लिए क्या लेकर के आएगा। हफ्ते की शुरुआत में ऐसा लग रहा है जैसे आपको कहीं जाना पड़ रहा है या फिर आपकी फैमिली वाले कहीं जा रहे हैं, तो फैमिली से कहीं ना कहीं दूर होते हुए आप नजर आ रहे हैं। दूर इन द सेंस के हो सकता है उन्हें किसी काम से जाना पड़े या आपको किसी काम से जाना पड़े या उनको किसी की शादी में जाना पड़े या किसी आ, कोई बच्चे का फंक्शन हो रहा है, कोई मुंडन वगैरह हो सकता है, वहां जाना पड़े। तो या तो आप कहीं जा रहे हैं या आपके फैमिली वाले कहीं जा रहे हैं, जिसकी वजह से एक सेपरेशन से आपको महसूस हो रहा है। तो उस समय आपको काफ़ी अकेलापन लगेगा। खासकर जो अगर मेल हैं, जेंट्स हैं, तो उनको थोड़ा ज़्यादा अपनी फैमिली की जो दूरी है अच्छी नहीं लगेगी, थोड़ा बहुत ज़्यादा आप अकेलापन फील कर सकते हैं। आपका मन करेगा कि उड़ करके जल्दी से उनके पास आ जाएं या वो आपके पास वापस आ जाएं। तो फैमिली से थोड़ी दूरी इस समय में हो रही है और अकेलापन उसकी वजह से आप महसूस कर रहे हैं, आपको अच्छा नहीं लग रहा है। इस समय बात करें तो काफी सारे लोग जैसे आपके आसपास मंडरा रहे हैं, इन द सेंस कि अगर आपसे छोटी सी भी गलती हो तो वो आपको किसी प्रकार से आपको परेशान करें। तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो आप पे नजरें गड़ाए हुए हैं, वो आपको देख रहे हैं। आसपास के लोग ही ज़्यादा हैं, जैसे आपके फैमिली जो पास के नाते रिश्तेदार होते हैं वो हो सकते हैं, या आपके पड़ोसी हो सकते हैं, या वर्क प्लेस पे आपके आसपास के कुछ लोगों के लिए तो एम्प्लॉयज़ भी हो सकते हैं, या आपके कोलीग्स हो सकते हैं। तो ऐसे कुछ लोग हैं जो आसपास में नज़रें गड़ाए हुए हैं और ये सोचना बस एक छोटी सी गलती आपसे हो जाए तो आपको परेशान कर सकें। लेकिन आप अपने काम में, अपने जो कुछ भी आप करेंगे उसमें इतने स्ट्रांग है, इतने कॉन्फिडेंट है कि उनको किसी भी प्रकार का कोई मौका नहीं मिलेगा और वो आपका मुंह ही ताकते रह जाएंगे। तो ये तो एक अच्छी चीज़ है। ये जो आपका हफ्ता है ये आपको काफ़ी स्ट्रेंथ देगा, काफ़ी हिम्मत देगा। और अगर आपके सामने कोई बेकार की बात करने की भी कोशिश करेगा तो आपकी गुस्से से डर के वो चुप हो जाएगा। तो काफ़ी स्ट्रेंथ, काफ़ी करेज, काफ़ी बोल्डनेस, काफ़ी हिम्मत, ऐसी चीज़ें आपके लिए दिखाई दे रही हैं। आ, कुछ लोग जो है वो कहीं जाना चाहते हैं लेकिन प्लान जो है इस समय में आपका कैंसिल हो जाएगा। मन थोड़ा सा जैसे ऐसा ही है, बेचैन सा मन है आपका, मन थोड़ा सा अकेलेपन का है, मन थोड़ा सा सैडनेस है। आ, मतलब आपको ऐसा लग रहा है जैसे सारे लोग बड़ी खुशियां मना रहे हैं और आपको किसी वजह से घर पे रहना पड़ रहा है या आपको दूर रहना पड़ रहा है और आप उसमें शामिल नहीं हो पा रहे। तो ऐसा जैसे फैमिली में कोई खुशी की बात हो रही है लेकिन आपको उसमें शामिल नहीं किया जा रहा है, तो उस वजह से आप ज़्यादा परेशान मुझे दिखाई दे रहे हैं मानसिक रूप से। और इस समय थोड़े इमोशनल इसलिए आप थोड़े ज़्यादा हो सकते हैं। आ, कुछ लोगों को कोई सीक्रेट भी उनकी फैमिली की तरफ से पता चल सकता है या फिर उनकी गर्लफ्रेंड से या बॉयफ्रेंड से पता चल सकता है। आ, कोई ऐसा सीक्रेट है जो पता चल रहा है जिसको आपने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। अगर हम आपके काम की बात करें तो काम के संबंध में बहुत अच्छा समय रहेगा। काम में आप आगे ही बढ़ेंगे, पैसे भी आप इकट्ठे कर पाएंगे। आ, कुछ अच्छे आ, योग इस हफ्ते में बनेंगे जिसकी वजह से आप कुछ अच्छा अपने मनी को रिलेटेड कर पाएंगे। इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बिल्कुल इस समय कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। घर वालों के लिए अच्छी सेविंग्स भी इस समय में हो पाएगी, पैसा अच्छा इकट्ठा कर पाएंगे। और इस समय में कुछ लोग जो हैं कोई नई गाड़ी लेते हुए दिखाई दे रहे हैं या फिर मोटरसाइकिल वगैरह लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। कुछ स्पेशल आप बहुत चमचमाता हुआ सा, जैसे मेटालिक कोई कलर है ऐसा कुछ दिख रहा है, तो मेटालिक कोई कलर सा कुछ आप वाहन लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। सिद्ध दरबार में आने से बहुत से लोगों के साथ बहुत से चमत्कार हो रहे हैं। शनिदेव भगवान की विशेष कृपा उन्हें प्राप्त होती है। इस भक्त के साथ क्या चमत्कार हुआ चलिए जानते हैं, फिर आगे का राशिफल जानेंगे।
आ, मेरा प्रिय यूट्यूबर्स, मैं मेरा नाम जो है उदय शंकर शाह है, वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं और मैं बेंगलोर होकर के दिल्ली पे आया हूँ।
माँ का यहाँ यहाँ पे जो उपलब्धियाँ मुझे मिला है, यहाँ माँ का फ्री सेवाएं है, कोई पैसा वगैरह या दक्षिणा नहीं लिया जाता है। जो भी बताया जाता है हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत सही होता है। मैं यूट्यूबर से निवेदन करता हूँ, जिनका पारिवारिक कोई प्रॉब्लम हो, हायर एजुकेशन लिया हुआ विद्यार्थी सर्विस ना मिल रहा हो, कोई किसी का प्रमोशन रुका हुआ है, तो कृपा करके यहाँ आकर के गुरु माँ से मिले, उनका आशीर्वाद ले और अपना प्रॉब्लम को समाधान करें।
कोई प्रमोशन नहीं।
इस समय में परचेजिंग करने की वजह से थोड़ा सा हाथ तंग हो सकता है आपका, क्योंकि आप जो परचेज करना चाहते हैं उसकी वजह से थोड़ा हाथ तंग हो जाए, वरना आपका पैसा जो है वो ठीक ही रहेगा। इस समय में जो है, जो आपके आपसे छोटे भाई बहन हैं या बच्चे हैं, जो मतलब ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, अगर पाँच छः साल छोटे हैं आपसे, तो वो थोड़ी सी प्रॉब्लम आपके लिए क्रिएट कर सकते हैं। उनका लड़ाई झगड़ा आपके साथ हो सकता है, आप उन्हें समझाने की भी कोशिश करोगे, मैच्योर भी वेट करोगे, बिहेव करोगे, लेकिन वो जो है वो आपके साथ बहुत बचकानी हरकतें और ऐसी बातें, जैसे कुछ लोगों के लिए तो ऐसा भी दिखाई दे रहा आपकी कोई पर्सनल बातें या तो आपको पेरेंट्स को बता रहे हैं वो, या किसी और दूसरे तीसरे को बता रहे हैं, आपकी कुछ पर्सनल बातें आपके जो छोटे भाई बहन हैं वो दूसरों से शेयर कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपका मन जो है वो बहुत दुखी हो जाएगा और उसकी वजह से आप मैच्योर एक्ट करेंगे, उनके साथ लड़ने की वो जितना भी कोशिश करें आप नहीं लड़ेंगे, लेकिन आपका मन उससे दुखी होगा। जॉब की बात करें तो जो लोग जॉब के लिए वेटिंग कर रहे हैं तो ये हफ्ता अभी वेटिंग करवा सकता है या फिर थोड़ा सा उस स्थिति में आगे बढ़ सकते हैं कि हो सकता है कोई मैसेज आ जाए, कोई आपको आ, कोई ऑफर आ जाए ऐसा जो बाहर से संबंध रखता है, जहां आप रहते हो उससे बाहर से संबंध रखता है, तो उसके लिए आप या तो अप्लाई कर सकते हैं। मतलब थोड़ी बहुत गाड़ी आगे बढ़ रही है, लेकिन अभी जो पीरियड है उसके अंदर थोड़ा सा अभी आगे खींचेगा, एग्जैक्टली जो है वो होता हुआ नहीं दिख रहा है। स्टूडेंट्स की बात करें तो मन उनका फोकस रहेगा, चाहे कितने भी डिस्ट्रैक्शंस उनके आसपास आ जाए, मन तो उनका फोकस ही बना रहेगा। आपका ये हफ्ता, ये सप्ताह बहुत अच्छा जाए ऐसा मैं आपको आशीर्वाद दे रही हूँ। कोई दिक्कत आपको ना हो, प्रभु की कृपा आपको मिलती रहे ऐसी प्रार्थना करती हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा।